सब्सक्राइब करें सूपर टेलर चेनल को और प्रेस करें इस बेल आइकोन को ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुँश सके हलो दोस्तों सूपर टेलर चेनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले है फिटिंग शट की कटिंग किस तर से की जाती है तो चली दोस्तों सब से पहले हैं पर हम शट का मेजरमेंट देख लेते हैं तो लेंध का मेजरमेंट है 27 मेजरमेंट के शट की कटिंग करने के लिए यहां पर हमने सवाद 2 मिटर कपड़ा लिया है जिसकी मदद से हम आपको बहुत ही आसान तरीके से शट की कटिंग करना सीखाने वाले है तो आप हमारे वीडियो को अंतर तक जरूर देखे ताकि आपको कटिंग समझने में आसा नहीं हो तो सबसे बेले तो दोस्ता में यहां पर कपड़े को उल्टा करेंगे क्योंकि मार्किंग हमेशा उल्टे कपड़ों पर की जाती है और यहां पर हम कपड़े को डबल करते वे जमाएगे उल्टा भी करेंगे और डबल करते वे जमाएगे ताकि हम यहां पर दोनों करते वे और उल्टा करते वे जमालिया है अब यहां से हम फ्रेंट की कटिंग करने वाले तो चलिए दोस्तों फ्रेंट की कटिंग करने से पिल आप कपड़े को प्रॉपर तरीके से जमाले उसके बाद यह आप फ्रेंट की कटिंग करें तो देखे हमने कपड़े को बिल्कु काज प्लेट के लिए तो यहां पर देखें हम प्लेट के लिए धाइंच पर मार्किंग कर रहे हैं और दोस्तों आपको हम बता दे कि जिस फ्रेंच पर मार्किंग करते हैं वह हमारा काज प्लेट वाला फ्रेंट रहता और नीचे वाला जो फ्रेंट है वो बटन प्लेट वाल तो यह देखे दोस्तों यहां पर हमने इस तरह से प्लेट के लिए धाइंच मार्जिन लेते वे मार्किंग कर लिए और इसे सीधे स्केल की मदद से मिला लेगे तो यह देखे दोस्तों इस तरह से हमने सीधे स्केल के मदद से मिला लिया है और इस तरह से हमारी जो प्लेट की मार्किंग वो कम्प्लीट हो गई है अब चलिए यहां पर हम लंबाई के लिए मार्किंग कर लेगे तो दोस्तों जब भी आप ओपन शटकी करें तो आप यहां पर लंबाई से सवा एक इंच मार्जिन जादा ले ले क्योंकि आदा इंच तो हमारा फ्रेंड को शो सवा 28 इंच पर हम लंबाई के लिए मार्किंग कर लेगे तो देखे 17 इंच तो हमारा सटकी एक्च्वल लेंथ का मेजर्मेंट और सवा एक इंच बढ़ाकर हमने सवा 28 इंच पर लंबाई के लिए मार्किंग कर लिए इसके बाद दोस्तों हमें चेस्ट के मार्किंग करना हम पर ँचेश्ट का मेजरमेंध भी जो स्टो खेश्ट का मेजरमेंट का में fy voice करना होता है कि उसके बाद हमें करें और साधे पंद्रा इंच पर मार्किंगे कि ए और 28 इंच पर हमने यहां पर 한다 कि मार्किंग कर लिए तो हमारी विल्कुल किषीदि हो न हो यहां पर हम किसी मोटे कस्तेमर की सटकी कि कट्णिंग करते तो इधाया पर हम टमभी का मार्किंग साड़े सोला इंच पर करते हैं फिलाल यहां पर हमारा जो कस्टमर्य दुबले से अब डिपर वन इंच सभी मार्किंग वेज्ग को रोखां पर किन लेते किस तरता से की जाएगी अब चलिए दोस्तों यहाँ पर हम गले के लिए मार्किंग कर लेगे तो जो कोलर का मेजरमेंट था उप 15 इंच था जिसके कारण हमें गले के लिए पोने 3 इंच पर मार्किंग करना होगी काफर सारी वीडियो में हमने आपको पहले भी बताया कि हम किस तरह से जल इंच और हमने सिलाई मार्जन लेना होगी तो 50 बहुत पर हमने सिलाई मार्जन ले लिए और इस तरह से विए मार्किंग कर दी है इसके बात दोस्तों यहां पर हमने यो शॉलडर की मार्किंग ने कम्प्लीट हो गई ए अब चलिए दोस्तों हमें आर्म होल की मार्किंग पर चेस्ट के लिए मार्किंग करना होती तो चेस्ट का जो मेजर्मेंट था वह तो दोस्तों नो इंच और मार्किंग कर लेगे और दो इंच हमें शर्ट की लूजिंग लेना है और प्लेट का जो बटन प्लेट और काज प्लेट का जो बटन लगने के बाद दबाव आता है पुन इंच वो भी आपका एड़स्ट हो गया तो इसी तरीके से यहां पर बोटम इंच और एक सूथ पर उन दोनों मार्किंगों को आप मिला ले मिलाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है सबसे पहले आप यहां पर दो इंच का जो हम नीचे ओपन शट के लिए राउंड लेते हैं तो दो इंच पर आप मार्किंग कर लें और इस तरह से आप यहां पर पần प्रॉट पर की मार्किंग कर लोत लिए ताएक आप कटिंग आशानीी से कर सके आप तो इस तरह से यह देखे दोस्तों हमने ओपन शट के लिए राउंड ले लिया है अब दोस्तों आपको round shape में घ्म धेना होता शट के लिए तो यह देखें आप इस तरह से देगे कि आप इस तरह से रखिए ताकि की जो की मार्किंग की मार्किंग और bottom में जो हमने round लिया है वहां तक की मार्किंग आपकी मिल जाए तो देखें यहां पर हमने राउंड स्केल को इसी तरीके से जमा लिया है और इसी तरीके से यहां पर आप फेटिंग शेप सट के लिए दे दे तो यह देखें हम यहां पर हमने शट के लिए फेटिंग शेप दे दिया है इसके बाद दोस्तों हम समझेगे कि हमें उपर गले के लिए और आर्म होल के लिए शेप किस तरह से देना है तो चलिए वह भी आपको समझा देते किस तरह से आपको यहां पर मार्किंग के साब से शेप देना है तो सबसे पहले तो आप यहां पर यह देखे इन मार्किंगों को मिला ले जो हमने उपर सोल्डर के लिए और आर महल के पर मार्किंग की थी यह देखे इसे मिला लिया है और सोल्डर के मार्किंग को भी आप मिला ले और गले के मार्किंग को भी आप इसी तरीके से मिला ले कि इसके बाद दोस्तों हमें गले के लिए गोल सेफ में मार्किंग करना होती ताकि हम कर सकें हू chi ने जर्ट मेने 2 इंच की मार्किंग करें तर हम यहां पर 1,5 इंच अंदर करेगे कि देखें मार्किंग कर लिए और अब उपर जो सोल्डर वाली मार्किंग थी उससे हम इसे मिला लेगे और इसी मार्किंग से होते हुए हम आर महल में शेप देगे तो देखे दोस्तों इस तरह से हम आर महल में शेप देना है YouTube channel पर नए हो या अपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइक होने उसे प्रेस करें ताकि आगया आने वाले सभी लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक समय पर पहुंच सकें तो दोस्तो अब तक हमने समझाओ कि किस थर से फरेंड की मार्किंग और कटिंग की जाती है इसके बाद हम समझने वाले हैं कि बेख की कटिंग कि स्थर से कि जाएगी तो आप हमरे वीडियो पर कंटिन्यू वाच करें ताकि आ हमने फ्रेंट की चोड़ाई रखी थी वह सवा 11 इंच रखी थी मिंस 11 इंच और एक सूद रखी थी तो यहां पर हमें बेक की कटिंग करने के लिए करीब वेक के सास्थ की कटिंग करे तो आपको याद होगा हमने longer 2-5 इंच पर-5 और वी तो दरब अ然后 मार्किंग लेना है और 3 इंच से ति नीच नीचे से आपकोसे कपड़े पर जमा लेना है तो दोस्तों निचे से तो हमने 3 इंच पर जमाया है और साइड से आप 5 इंच बाहर करते हैं जो हम बेक की चुड़ाई रखेंगे वह फ्रेंड से 5 इंच कम रखेंगे तो हम आपको मेजर करके बताएगे कि हम पर इंच फ्रेंड को किस तरह से बाहर कर रहें तो उपर से तो आपने तीन इंचे डाउन करते वे फ्रेंट को जमा लिया और यह देखिए अपने पून इंचे फ्रेंट को बाहर रखा बेक से इस तरह से जो बेक की चुड़ाई यह वह फ्रेंट से पून इंचे कम हो जाएगी और आपकी जो फिटिंग होंगी शटकी वह प्रफेक्ट तरीके से आपको आएगी और आपको किसी पर प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी तो देखिए यहां पर इस तरह से आप सबसे पहले बेक के कपड़े में फ्रेंट को जमा ले और आर मोहल में आप 1.5 इंचे अंदर एक मार्किंग करें इसके बाद दो पर मिलाने के पाद यहां पर आप आर मोहल में शेव देते व्य मार्किंग कर ले मैं कि तो मिद्याक कर रहे हैं कि इसके बाद दोस्तों हमें उपर भी में शोलडर की क्टिंग किया उससे ब्सक्राप यहां पर से शोलड़ के पास से चलाद की थे-सममने बीच days control कर करते वे रखा है फ्रेंट को इसी तरीके साथ उपर भी तीन इच पे मारकिंग करते वे शोल्डर के लिए मार्किंग करें इसके बाद दोस्तों गले में आप शेप देते हो मार्किंग कर ले ताकि हमें कटिंग करने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना आये तो यहाँ और हमने बेक में गले के लिए मार्किंग कर लिए अब दोस्तों यहां पर आप फ्रेंट की शोल्डर के चुड़ाई देख लें हाँ पर कितनी आ रही है बिल्कुल एक्जेक्ट यह देखे साथ इंच आ रही है तो इसी के कोडिंग यहां पर भी हम देख लेगे यह देखे हम अब भी हमारे साथ इंच आ रही है तो हमें स्टिचिंग करते वक्ते किसी प्रगार के कोई प्रोब्लम नहीं आएगी और आसानी से बेक के शोल्डर को और फ्रेंट के शोल्डर को आसानी से अटेच कर पाएगे नीचे से हम बेक की लंबाई को आदा इंच कम कर देते हैं सबसे पहले मार्किंग कर लें कटिंग करते वक्तु हम इसकी लंबाई को कम कर देगे तो चली दोसता हम आपको कतिंग करके किस तरह से हमें कारना है Mr. um आप पर हमने बेक की मार्किंग आपको करना बताया है से मिसी के कोsurंडिंग यहां पर आप कर ले दोस्त हम आपको पेले भी सजेस्ट करते थे ओर आभ है कि सशल्डर की कडिय्ग कर सब्सक्राइब कि करने का और हमने आपको अभी बताया था कि रहल नंबा है वह फ्रेंड से और इंचे कम कर लेते नीचे से तो हमने मार्किंग कर लिए मार्किंग से हम आदा इंचे करो क्रते चंऎक अपर कर दोस्षर से करेगे तो हम यहां पर दोनों क्तिनों के किसा से कर देते हैं उपर से में ज्यादा करना और नीचे से कम ऊचल और तो यह मतलब मतलब यह उपर वाला हिस्सहाel यह front attach होगा तो marking वाल आपका हिश्चा होगा वह front attach होगा आगे आपको समंझ में आएगा फिलाल चली हम आपको बता देखिए कि हम उपर कितना fold करते हैं तो आर महोल की marking पर depend करता दोस्तों हम ने आर महोल की marking तो यहां पर भी हम साद़ए आट लेते हूं कर लेगे औरा किया करूंकि आर्मॉल की मार्किंग सार्म करें यहां पर 138 इन do am करते हुए यहां पर मेकिंग करना होगी हम यहां पर तीन इन्ची का शेफ लेते हुए कटिंग करें के यहां से आप 2 इंच मार्किंग कर लें घलता से से लंबाइज कम करें चोवीश होजाँ के डिएंच पर दोस्तों हच कम करते हुए पर नीचे से जो हमने फिटिंग देना है अस्तिन की वह पोने चेंच पर हम मार्किंग करें अब दोस्तों इन मार्किंगों को मिलाएगे नीचे से यह देखिए आप इस तरह से मार्किंग को कर ले और जो हमने उपर तahlए 8 इंच पर मार्किंग किती उसे और नीचे जो उने 600 पर मार्किंग की थी उसे मिला तक से मार्किंग करें इसके बाद दोस्तों जो हमने तीन इंचे डाउन में मार्किंग किये और दो इंचे उपर से मार्किंग किये उसे भी मिलाएगे फिलाल यहां पर अगर आपका कस्टमर अस्तिन की फिटिंग जाता है तो यहां पर आप हलका सा फिटिंग शेप भी दे सकते तोड़ा ज़्यादा चाहे तो आप ज्यादा दे सकते फिलाल यहां पर हम इतना फिटिंग शेप ले रहे हैं अब 2 इंची के बाद से अब यहां पर एस्टिंग में राउंड देना इस्टार्ट करें यह देखिए 2 इंची के बाद से अन। तो आप हमारी वीडियो को continue watch करें तो देखें इस तरह से दोस्तों यहाँ पर हमने की cutting कर लिए अब हमें अस्तिन पट्टी के लिए और फ्रेंट करने के लिए हलका सा यहाँ पर और करना होगी राउंड में सबसे पहले दोस्तों आप अस्तिन में सेंटर के लिए कट लगा ले इसके बाद इसे डवल करते हुए नाखुन की मदर से मार्किंग करें इस मार्किंग से आदा इंच यहां बाहर करते हुए अस्तिन पट्टी के लिए कट लगाएगे तो देखें दोस्तों यहां पर अब देख सकते हैं जो हमने मार्किंग वाला फ्रण था वह आप हमारी आगे वाली साइट है और पीछे हमने अस्तिन पट्टी के लिए कर दिया तो आप समझ सके कि हमारी जो अस्तिन पट्टी बनाई जाती वह बेक में बनाई जाती है कि अब हमें फ्रेंट सेटेज करने के लिए अस्तिन में हलका सा और राउंड लेना है तो हम आपको पहले मार्किंग करते करके बता देते कि हमें कितना राउंड लेना और अगर आप भी न्यू लर्नर है तो आप सबसे पहले मार्किंग करें उसके आप कटिंग करें तो दे से दोस्तों आप देख सकते हैं हमने किस तरह से फ्रंट से करने के लिए अस्टीन में शेप दिया है और दोस्तों खास बात है कि आप यहां पर अस्टीन को डायरेक्ली अटेज कर पाईगे आपको किसी प्रकार की एक्स्टा करने की जरूत नहीं होगी ना फ्रेंट में ना अ 20 इंच था जिसका हाफ करने पाया जाएका 9 फिर एक इंच बढ़ा कर हैं पर कपड़े को फोल करते वे मुए ज्मालेव कि अब लेकिना में अब दोस्तो यह जो मारे कपड़े में कॉर आघी तो कुर की कठिग करने के लिए हाँ पर आप मार्किंग कर ले यह देखे इस त θαऴ से कॉर की कठिंग घेंगी और हमें हम चोड़ाई का चोड़र कड क्ट ना है तो हिए इस तरह से अप हैंपर बीक को जमारे पर प्र प्रॉपर तरीके से बैक को जमाए अगर आप तरीके से जू होगी और आप आसानी से बैक में शोलडर को पेस्ट कर पायेगे तो यह देखे दोस्तों इस तरह से यहां पर हमने बेक में बेक के हिसाब से यहां पर जमा लिया है और इसी के हिसाब से हम यहां पर दूसरे शोल्डर की भी कटिंग कर लेगे दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों अगर आप तक हमने आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज आप सब्सक्राइब करें और अगर आपको cutting समयदे में किसी प्रेकार कोई प्रवल्म आई हो तो आप हमें कमेंट करें हम आपकी प्रवल्म को दूर करेंगे दोस्तों अगर आप हमारे किसी टॉपिक पर वीडियो बनावना चाहते हैं तो आप हमें टॉपिक बताएं आपकी रिकॉर्मेंट के इसाब से भी वीडियो बनाएगे तो आज की वीडियो में हमने समझा है कि किस्ता से फेटिंग शट की कटिंग के जाती है तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही थैंक्स पर वॉचिंग